Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, एक और न्यू reading के साथ मैं आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? I hope कि सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो reading करने वाली हूँ आप सभी लोगों के लिए टॉपिक है, जानेंगे आपके पर्सन की दिल की बातें जो वो आपसे छुपा रहे हैं, आपको लेकर जो भी उनके दिल में है, उनके दिल में क्या छुपा हुआ है आपको लेकर जो वो आपसे नहीं शेयर कर पा रहे हैं, तो ये मैं reading करने वाली हूँ। स्टार्ट करते हैं बिना देर करे और देखते हैं क्या आता है। तो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह बता दूँ, ये general reading है, हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो, so please keep an open mind. Reading timeless है, जब भी यहाँ तक पहुँचे आप देख सकते हैं। स्टार्ट करते हैं। Okay, sexuality, self respect, dating, abundance, एक कार्ड और देख लेते हैं, creativity, emotional freedom, connection, soulmates. Okay, तो ये कुछ कार्ड्स आए हैं। मुझे लगता है दिल की बातें तो आपको काफ़ी हद तक पता है अपने पार्टनर की, क्या चाहते हैं आपसे। इस पर्सन को ये है कि जल्द से जल्द आप डेट करना स्टार्ट कर दें और काफ़ी ज़्यादा सेक्सुअल अट्रैक्शन दिख रहा है अभी इसके दिल में आपको लेकर। ये चाहते हैं आपके बारे में डीप वे में जानना, आपके पास्ट के बारे में जानना, और इसी के साथ साथ ये काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्शन फील कर रहे हैं राइट now आपकी तरफ से। और मुझे नहीं लगता कि ज़्यादा रोक पाएगा ये पर्सन, खुद की फीलिंग्स कंट्रोल नहीं कर सकते, और जो भी है इसके मन में शायद ये बोल दें, जो भी इसके दिल में है ये आपको बता दें कि क्या फील करते हैं आपके लिए। जो भी लड़का लड़की है ये आपकी पर्सनालिटी को लेकर काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्शन है। और इसी के साथ साथ ऐसा नहीं है कि यहाँ पे रिस्पेक्ट नहीं है। देखो, आप दोनों अपनी अपनी काफ़ी रिस्पेक्ट करते हो, अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट जैसे आपको प्यारी है ऐसी आपके पर्सन को प्यारी है, तो वो कुछ भी गलत वर्ड्स नहीं बोलेंगे जिसको लगे कि कोई सामने वाला जज करे, तो ऐसा कुछ वो क्रिएट नहीं कर रहे हैं। लेकिन हाँ, आपके साथ अपनी लाइफ देख रहे हैं, क्रिएटिविटी देख रहे हैं, अबंडेंस देख रहे हैं, ठीक है, ये चीज़ें मुझे दिख रही है। और ये चाहते हैं फ्यूचर में आपको डेट करना, जितना जल्दी ये मौका मिल जाए उतना अच्छा रहेगा, क्योंकि आप में से ज़्यादातर लोग मुझे लॉन्ग डिस्टेंस कनेक्शन में दिख रहे हो, तो आप खुलकर एक्सप्रेस नहीं कर पाते, आप अपने दिल की बात नहीं बता पा रहे हो, या बता भी पा रहे हो तो वो मोमेंट आपकी लाइफ में आ नहीं पा रहे हैं, या तो डिवाइन टाइमिंग की वजह से नहीं आ पा रहे हैं, या फिर कुछ भी रीज़न मान लीजिए, बट आप एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हो।
ये चीज़ें यहाँ पर थोड़ा प्रॉब्लम क्रिएट कर रही है। तो ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्शन फील कर रहे हैं राइट now, पर ये कुछ कर नहीं पा रहे इस, इस चीज़ को लेकर। Retreat, it's time to disconnect from the world. तो थोड़े टाइम के लिए हो सकता है कि ये डिस्कनेक्ट हो जाए आपसे, क्योंकि इसकी जो फीलिंग्स है वो उस पर काफ़ी हैवी हो रही हैं। तो हो सकता है ये आप ये, ये बात बताएँगे नहीं आपको, पर ये आपसे डिस्कनेक्ट हो सकते हैं थोड़े टाइम के लिए। रिलीजियस फैक्टर भी यहाँ कुछ ना कुछ रोल प्ले कर रहे हैं। हो सकता है इसके दिल में ये बातें हैं, कुछ कास्ट वगैरह का, कुछ के केस में होगा, सबके केस में नहीं होगी ये बात। कोडिपेंडेंसी, अभी मुझे लगता है काफ़ी एडिक्शंस हैं आपके पर्सन को, आपको भी लेकर हो सकते हैं, या इसकी हीलिंग पूरी नहीं हुई है इस वजह से भी ये फैक्टर बन रहे हैं, इशू बन रहा है ये, ठीक है, getting to know each other. पर ये सच में चाहते हैं कि आपको ना जाने डिटेल में, ताकि आप दोनों के बीच में पता लगा सके ये कि कंपैटिबिलिटी है या नहीं है। कुछ इस तरह की वाइब्स मुझे आ रही है। पर अभी मुझे लगता है कि कुछ टाइम के लिए ये आपसे डिस्कनेक्ट हो सकते हैं, ये खुद को फ्री कर रहे हैं आपसे, ठीक है। ये बातें इसने बताई नहीं होगी, बट ये कर सकते हैं फ्यूचर में ऐसे। और आप ये भी थोड़ा सा समझ के रखें कि आपके जो पर्सन है वो आपसे थोड़े से डिफरेंट है, ठीक है, और this could be the one, but आप दोनों एक दूसरे के लिए बने हो, आप दोनों एक दूसरे के ही हो, ठीक है। You deserve this love and it is safe for you to love. Bottom of the deck से सारे कार्ड्स ना बहुत पॉजिटिव आए हैं और इंगेजमेंट का भी कार्ड है। तो ये कार्ड्स मुझे यहाँ बता रहे हैं कि आप दोनों हो तो एक दूसरे के लिए बिल्कुल सेफ, लेकिन जो अभी की सिचुएशन है उसके अकॉर्डिंग अगर देखें तो मामला थोड़ा सा बिगड़ा हुआ है। एक तो इस पर्सन पर इसकी खुद की फीलिंग्स बहुत ज़्यादा हावी हो रही हैं, दिल से चाहता है आपके साथ अच्छा टाइम स्पेंड करे, पर वो चीज़ इसको मिल नहीं रही है और ये आपको हर्ट करना चाहते भी नहीं हैं, ठीक है। और इसीलिए ये चाहते हैं कि या तो आपको फ्री कर दें खुद से कुछ टाइम के लिए, या खुद फ्री हो जाएं ताकि सिचुएशन पहले की तरह नॉर्मल हो जाए और आप अच्छी तरीके से एक दूसरे को डेट करना स्टार्ट कर दें। कुछ इस तरह की मुझे फीलिंग आपके पर्सन की तरफ से, उनके दिल की बातें जो नहीं कह पा रहे हैं आपसे, मुझे यहाँ पे रिसीव हुई हैं। अभी टैरो से भी देख लेते हैं एक बार, टैरो से क्या आता है। जस्टिस, हाँ, जस्टिस चाहिए इसको इस कनेक्शन में, और हो सकता है कि इसको ऐसा भी फील होता होगा कि इसको जस्टिस नहीं मिलता, ना तो आपकी तरफ से ना यूनिवर्स की तरफ से। मुझे थोड़े इमेच्योर दिख रहे हैं ये पर्सन, पर जो भी है चेंजेस आ रहे हैं धीरे धीरे, सो don't worry.
दी हेरोफेंट देखो, इसका तो दिल में एक बात ये भी है कि ये इस कनेक्शन को आपके साथ मैरिज तक देख रहे हैं, ठीक है? एक चीज़ मुझे ये भी दिख रही है यहाँ पे, शादी तक का सोचते हैं ये आपके साथ, बट मजबूर है कि अपनी फीलिंग एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं। और थोड़े चैलेंजेस भी अभी यहाँ पर मुझे दिख रहे हैं, डबल फाइव मास्टर नंबर भी यहाँ पर आया है। यस, मुझे लॉन्ग डिस्टेंस भी दिख रहा है, ये कनेक्शन रिलीजियस फैक्टर दिख रहे हैं, लेकिन ये पर्सन आपके पास आ रहे हैं, इस बात की श्योरिटी है यहाँ पर। धीरे धीरे सही बट आपके पास आ रहे हैं। देखो, मैंने कहा ना कुछ ना कुछ अभी सिचुएशन ठीक नहीं है, तो टावर मूवमेंट आया हुआ है आप दोनों के कनेक्शन में। कुछ टाइम तक के लिए चलेगा जब तक आप खुद को फ्री कर रहे हो अपने पर्सन से और आपके पर्सन आपसे। ये थोड़ा ही मुझे लगता है ये बहुत छोटा सा सेपरेशन आपको फेस करना पड़ सकता है और ये आप आपके पर्सन की ही प्लानिंग है, पर ये स्टक है आपके ऊपर, ये आपसे मूव ऑन नहीं कर सकते, किसी और को लाइक नहीं कर सकते। बहुत ज़्यादा रोमांटिक फीलिंग्स मुझे दिख रही है इस पर्सन के साइड से आपको लेकर, ठीक है, लेकिन मजबूर है कि अपनी फीलिंग अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं, बता नहीं पा रहे हैं। बताया भी होगा तो इसको लग रहा होगा कि मेरा जो तरीका था वो गलत था या जो भी इस तरीके से यहाँ पे चीज़ें दिख रही है। लेकिन आप दोनों एक दूसरे का प्यार डिजर्व भी करते हो, एक दूसरे के लिए बने हो, सेफ हो एक दूसरे के लिए, तो यहाँ पे ज़्यादा सोचना नहीं है, बस मैनिफेस्ट करते रहिए। आज टाइम ऐसा है, थोड़े टाइम के बाद टाइम चेंज हो जाएगा, क्योंकि एनर्जी तो चेंज होती ही है ना। तो छोटा सा सेपरेशन मुझे लग रहा है आते हुए, कुछ ज़्यादा नहीं बोलूँगी मैं, hardly eight days, eight to seven days का मुझे ये सेपरेशन दिख रहा है। कुछ के लिए पाँच दिन का भी हो सकता है, तो आप ये मान लें पाँच से सात या सात से आठ दिन तक का सेपरेशन आपको फेस करना पड़ सकता है। और ये सेपरेशन बहुत मेजर नहीं होगा, बस आप दोनों नाराज़ से दिख रहे हो, एक दूसरे से बात नहीं कर रहे हो, इतना ही दिख रहा है बस मुझे। थोड़े टाइम के बाद आपके पर्सन आ जाएंगे, आप आपसे बात कर लेंगे, जिनके साथ भी रीडिंग मैच हो रही है। The garden and the gate. आपके, आपके पर्सन को ना ये लगता है कि आप एक ही जगह खड़े हो, आप चेंजेस नहीं ला रहे खुद के अंदर, आप आगे नहीं बढ़ रहे उस कनेक्शन में। आपके पर्सन की कुछ कंप्लेन्स हैं ये आपको लेकर। The temple path, लेकिन ये बोलते हैं कि मैनिफेस्ट करते रहो और अपने career पर ज़्यादा focus करो। चाहता ये भी है ये पर्सन कि आप अपने career पर focus करो, अभी कनेक्शन पर ना करो, और एफर्मेशन प्रार्थना करते रहो। शायद ये बात बोली हो इस पर्सन ने आपको। ये पर्सन आपको मैसेज कॉल कर लेंगे, टेंशन मत लिए, मत मत लो, ठीक है, बिल्कुल भी, क्योंकि आगे चलकर आप दोनों को इस कनेक्शन में ब्लॉसमिंग अबंडेंस मिलने के चांसेस हैं। आप दोनों एक दूसरे को जानेंगे। आर्कएंजल गैब्रियल भी आपके साथ हैं। आपके पर्सन का थ्रोट चक्रा बैलेंस होगा आगे चलकर, और ये खुलकर अपनी बात भी बोलेंगे। कॉर्नोकॉपिया, देखो अबंडेंस का भी कार्ड है, कॉर्नोकॉपिया का कार्ड, ये भी अबंडेंस दिखा रहा है। इस कनेक्शन में आप दोनों के पास अबंडेंस है, डोंट वरी। अभी के जो भी हालात हैं, थोड़ी बहुत नोक-झोंक हुई है, जो भी है, बट इस पर्सन के दिल में तो आपके लिए प्यार है, ये दिख रहा है यहाँ पर, और रिस्पेक्ट भी दिख रही है। बस छोटी मोटी कंप्लेंट्स है, नाराज़गी दिख रही है, वो दूर हो जाएगी। जो भी अपने दिल में लेके बैठे हैं आपके लिए, जल्दी चीज़ें सॉल्व हो जाएगी। ऐसी कोई मेजर यहाँ पर चीज़ नहीं निकल कर आई है। Your hard work is paying off. आप जैसे हार्ड वर्क कर रहे हैं उसी पर focus रखिए ज़्यादा से ज़्यादा, आपका हार्ड वर्क पे होगा, आप, आपको आगे चलकर चेंजेस देखने को मिलेंगे। ठीक है, थोड़ा सा एडजस्ट कर लें अभी टाइम के साथ, क्योंकि एडजस्टमेंट्स अभी थोड़े से आपको लाने पड़ेंगे। और अपने जो भी डर है, नेगेटिविटी है, उसको रिलीज करने की कोशिश करें। ये आपको अगर आप इतना करते हैं, अपने ऊपर काम कर, काम करते रहें तो आपको रिजल्ट तो मिलेगा। थोड़ा सा अभी एडजस्ट कर लो इस सेपरेशन फेज में, और इसमें अपनी जितनी भी नेगेटिविटी आप कैरी कर रहे हैं इसको आप रिलीज करने की कोशिश करें। ठीक है, इतना आप कीजिए, चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। थोड़े मैसेजेस देख लेते हैं आपके पर्सन की तरफ से क्या आ सकते हैं। You and I have so much in common. आप दोनों के बीच में काफ़ी कुछ कॉमन है। You are my best friend, आपको अपना बेस्ट फ्रेंड कह रहे हैं। You respect my family, आप इनकी फैमिली की रिस्पेक्ट करते हैं। You sound sexy over the phone, तो फ़ोन पर काफ़ी सेक्सी आवाज़ लगती है आपके पर्सन को आपकी। You do silly things for me, okay. You make me a positive person, आपकी वजह से काफ़ी पॉजिटिव पर्सन बनते जा रहे हैं, काफ़ी चेंजेस आ रहे हैं आपके पर्सन की लाइफ में। You appreciate मी, आप इसको अप्रिशिएट भी करते हो। You bring peace to me, आपकी वजह से इसकी लाइफ में पीस आया है, खुशियाँ आई हैं। You never let me feel lonely, आप कभी भी इसको लोनली फील नहीं कराते हो। You make me a better person, आपकी वजह से ये बेटर पर्सन बने हैं। You always give me shoulder to cry on, हमेशा जब भी परेशान होते हैं आप सुनते हो इनको, जब भी ये रोते हैं तो आप इनके पास ही होते हो। You love मी, इसको पता है आप इस पर्सन से बहुत प्यार करते हो।
And you love me for what I am जैसे भी हैं, फिर भी आप इनसे प्यार करते ही हो no doubt you give me enough space और जब जब इसको स्पेस की ज़रूरत होती है, आपने इसे हमेशा दिया है। ये बात भी जानते हैं आपके पर्सन you pamper me like your baby but आपने काफ़ी पैम्पर किया हुआ है, आप बात बात पे इनको मनाना शुरू कर देते हो तो उस चीज़ का भी थोड़ा फ़ायदा उठा लेते हैं ये। You can always read my mind आप हमेशा इस पर्सन का माइंड रीड कर सकते हो। तो ये कुछ मैसेजेस हैं और इसकी जो बातें हैं जो दिल में रखी हुई हैं, जो नहीं बता रहे, मैंने बता दिया आपको, ठीक है? थोड़ा सा सेपरेशन फ़ेज़ आ सकता है डोंट वरी कोई बात नहीं, अगर ऐसा होता भी है तो सेपरेशन इन एंड आउट तो होता है थोड़ा बहुत, और नाराज़गी वगैरह भी सब ठीक ही है कनेक्शन में कभी कभी हो जाता है। So it's okay don't worry तो अभी के लिए बस इतना ही गाइस आई होप कि ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। तो अगर आप यहाँ पर नए हैं, आपको रीडिंग अच्छी लगी, आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप सभी मेरे वीडियो को लाइक कर सकते हैं। अभी के लिए बस इतना ही गाइस बाय टेक केयर।